Welcome dear students, आज हम थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन में प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं related to the topic conversion from finite automata to regular expression. देखिए, कोई भी Finite Automata गिवन होगा और उसका Regular Expression बनाएंगे। ये हम टॉपिक Learning Module में भी कर चुके हैं और उस टाइम पे मैंने बताया था कि इसकी और प्रॉब्लम्स जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछी गई हैं वो हम Problem Solving Module में करेंगे। तो वही प्रॉब्लम्स हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, यहाँ पे कुछ लर्निंग आउटकम लिस्टेड हैं इस Problem Solving Module से रिलेटेड। फर्स्ट लर्निंग आउटकम क्या है? Explain the procedure to eliminate epsilon move from finite automata. ये मैं आपको Learning Module में भी बता चुका हूँ और उस Learning Module से पहले भी जब मैंने आपको N F A with epsilon move to D F A conversion कराया था उसके Problem Solving Module में भी वो फोर स्टेप्स मैंने लिखवाए थे। और उन फोर स्टेप्स में पहला स्टेप क्या होता है कि जिन स्टेट्स के बीच में हम एलिमिनेशन करना चाहते हैं, जहाँ पे एरो टर्मिनेट कर रहा है वो वी टू स्टेट होगी और जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो वी वन होगी। उन दोनों वी टू स्टेट्स के जितने भी ट्रांजिशंस हैं, किसी भी स्टेट पे हो या सेल्फ स्टेट में हो, वो सारे डुप्लीकेट करते हैं हम वी वन स्टेट से। उसके बाद अगर वी वन इनिशियल स्टेट होता है तो we to को इनिशियल बना देते हैं और लास्ट वाला जो फोर्थ स्टेप होता है कि अगर वी टू फाइनल स्टेट है तो हम वी वन को भी फाइनल स्टेट बना देते हैं। ये फोर स्टेप्स फॉलो हमने किए थे, तो वो प्रोसीजर था। उसी का एक एग्जाम्पल लेके, जैसे मैंने आपको Learning Module में बताया था कि Q naught, Q one, Q two है, उस पर सेल्फ लूप लगाया था, एप्सिलॉन तीन स्टेट लेके आपको बताया था। तो एग्जाम में विद एग्जाम्पल भी आप एलिमिनेट करके बता सकते हैं। सेकेंड लर्निंग आउटकम क्या है? Explain algebraic law using Arden's theorem to find the regular expression for a given finite automata. तो जो प्रोसीजर मैंने Algebraic Law का आपको बताया था उसके स्टेप्स भी मैंने लिखवाए थे आपको Learning Module में, वो सारे स्टेप्स आप लिखेंगे। इस तरह से फर्स्ट इक्वेशन में हम एप्सिलॉन ऐड करते हैं, इक्वेशन कैसे क्रिएट करते हैं वो कंप्लीट प्रोसीजर आप एज इट इज लिखेंगे। और हमारा इसमें देखिए इक्वेशंस होती है, मैथमेटिकल इक्वेशंस और ऑटोमेटिक इक्वेशन में क्या डिफरेंस होता है। मैथमेटिकल इक्वेशन में हम वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करके सब्सटीट्यूट करते हैं। यहाँ पे हम इक्वेशन में ना तो कोई मल्टीप्लीकेशन करेंगे ना सब्ट्रैक्शन करेंगे, सिर्फ हम by putting the values of one equation into the another equation हम उसको R is equal to Q plus R P की फॉर्म में लेके आएंगे और उससे हम सॉल्यूशन फाइंड आउट करते चले जाएंगे। जैसे इस इक्वेशन का सॉल्यूशन होता है R is equal to P Q P asterisk, तो वो पूरा आप एक्सप्लेन कर देंगे जैसे Learning Module में हमने डिस्कस किया था। एंड थर्ड क्या है, convert finite automata to regular expression. आइए इसकी कुछ प्रॉब्लम हम करते हैं अभी। वैसे तो Learning Module में भी कर चुके हैं, लेकिन ये और प्रॉब्लम्स हैं जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछी जा चुकी हैं। देखिए ये फर्स्ट प्रॉब्लम है इस Problem Solving Module से related. Obtain the regular expression corresponding to the following automata. ये ऑटोमेटा गिवन है आपको। ये भी मैंने बताया था Learning Module में कि अगर हमारे ट्रांजिशन डायग्राम में एक से ज़्यादा फाइनल स्टेट है तो उन सभी फाइनल स्टेट के लिए हम क्या फाइंड आउट करते हैं, सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं और बाद में उन सबका यूनियन कर देते हैं। और यूनियन का मतलब क्या होता है, एडिशन।
क्लियर है? तो यहाँ पे हमारे वाले ट्रांजिशन डायग्राम में सिर्फ एक ही स्टेट फाइनल स्टेट और जिसका नाम है Q1, तो Q1 के लिए जो सॉल्यूशन होगा that will be the regular expression for this transition diagram. तो आइए एल्जेब्रिक मेथड की हेल्प से हम इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, इक्वेशंस फाइंड आउट करेंगे। हर एक जितने नंबर ऑफ स्टेट्स होंगे उतने नंबर ऑफ इक्वेशंस आएंगे। ये मैंडेटरी नहीं है, जैसा मैंने Learning Module में बताया था कि सारे इक्वेशन का यूटिलाइजेशन आपको सॉल्यूशन फाइंड आउट करने में करना पड़े। ऐसे एक, एक, एक एग्जाम्पल मैंने उसमें भी कराया था आपको Learning Module में, और हो सकता है कि सारे चारों के चारों इक्वेशन यूटिलाइज हो जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, इक्वेशन। ठीक है, फर्स्ट जो इक्वेशन बनाएंगे इनिशियल स्टेट के लिए, से Q1 is equal to क्या होगा, आप जितने भी इनकमिंग लिंक्स है जिस स्टेट से आ रहे हैं उसको एज इट इज ऐड करते चले जाओ और इनिशियल स्टेट में एप्सिलॉन ऐड करते हैं as per the procedure of algebraic law. तो आपने देखा Q1, Q1 पे B लेके आ रहे हैं Q1 पे, तो Q1B plus Q2 state से A अप्लाई करने के बाद किस पे आ रहे हैं, Q1 पे, तो प्लस Q2A, और क्योंकि ये इनिशियल स्टेट है तो इसमें हम क्या ऐड कर देंगे, epsilon. So this is the first equation. Second equation क्या होगी फॉर Q2? Q2 स्टेट पे आप देखिए, Q2 पे हम क्या कर रहे हैं, Q3 स्टेट से A अप्लाई करके Q2 पे आ रहे हैं। ट्रांजिशन डायग्राम में देखो तो क्या हो जाएगा, Q3A plus Q4 स्टेट से B अप्लाई करके Q2 पे आ रहे हैं तो Q4B। यहाँ पे एप्सिलॉन ऐड नहीं होगा, क्यों? क्योंकि Q2 इनिशियल स्टेट नहीं है। ये जो एप्सिलॉन आता है ओनली फॉर इनिशियल स्टेट। आइए अब देखते हैं थर्ड इक्वेशन Q3 के लिए। Q3 is equal to Q3 पे Q1 से A अप्लाई करने के बाद आ रहे हैं, तो you can write it as Q1A plus, और Q3 स्टेट पे Q2 से B अप्लाई करने के बाद आ रहे हैं, so we can write it as Q2। तो this is equation number 3। आइए अब देखते हैं Q4 के लिए। Q4 स्टेट पे हम Q3 से B अप्लाई करने के बाद आ रहे हैं, so we can write it as Q3B plus Q4 पे सेल्फ लूप है A का, so we can write it as Q4A। तो these are the four equations, और इन फोर इक्वेशंस की हेल्प से हम फाइंड आउट करेंगे Regular Expression. तो यहाँ पे आप जानते ही हैं कि हम Regular Expression किसके लिए फाइंड आउट करते हैं, ओनली फॉर फाइनल स्टेट। तो Regular Expression जो होगा वो किसके लिए आएगा, फॉर फाइनल स्टेट, और फाइनल स्टेट का जो सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा, Q1। तो बेसिकली हमें यहाँ पे Q1 को फाइंड आउट करना है। और जो Regular Expression होता है it is a sequence of terminals only, उसके अंदर कोई वेरिएबल नहीं होता। यहाँ पे स्टेट को हम ट्रीट करेंगे एज ए वेरिएबल और ए Regular Expression.
आइए अब यहाँ पे इक्वेशंस की मैनिपुलेशन करते हैं और Q1 को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए Q1 को फाइंड आउट करने के लिए आपको सिर्फ Arden's theorem ध्यान रखनी है। और Arden's theorem क्या कहती है कि जी मेरे पास अगर एक इक्वेशन है R is equal to Q plus R P, जहां पे P epsilon नहीं है, उसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, R is equal to Q P asterisk. बस इस फॉर्म में लेके आना है। अब मैं अगर इक्वेशन वन की बात करूं, अगर मेरी इक्वेशन में Q2 की वैल्यू मुझे मिल जाए तो मेरी ये पूरी Q2 की value in the form of Q1 मिल जाए, तो मैं इस इक्वेशन को पूरी Q1 में आ जाएगी, तो Q1 का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। अब लेकिन Q2 फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए Q2 को फाइंड आउट करने के लिए हमें Q3 और Q4 चाहिए। क्या चाहिए, Q3 और Q4। तो अब Q3 और Q4 हम कैसे फाइंड आउट करें, यहाँ पे एक ये सबसे बड़ा चैलेंज है कि भाई Q3 और Q4 को हम कैसे फाइंड आउट करें। अब इसमें Q3 और Q4 को अगर इसका सॉल्यूशन हमें Q1 की फॉर्म में लेके आना है, किसकी फॉर्म में लेके आना है, Q1 की फॉर्म में, तो हम क्या कर सकते हैं इसमें कि ये जो Q3 की वैल्यू है, ये जो Q3 की वैल्यू है, इस Q3 की वैल्यू को अगर मैं ऊपर पुट कर देता हूं, या तो इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दूं, तो तब भी क्या होगा, ये Q1, Q2 और Q4 की फॉर्म में आ जाएगी इक्वेशन, या मैं इक्वेशन नंबर फोर पे आ जाऊं। इक्वेशन नंबर फोर का सॉल्यूशन क्या आ सकता है, देखिए अगर मैं यहाँ पे Arden's theorem लगाता हूं इन इक्वेशन नंबर फोर, मैंने ये मान लिया कि ये R है, देखिए मैं डिवाइड नहीं कर रहा हूं, ये मैं आपको समझा रहा हूं। मैंने ये मान लिया कि ये R है, ये पूरा क्या है Q है, और ये R है ही, और ये क्या है P है, जो कि एप्सिलॉन नहीं है। तो इक्वेशन फोर का सॉल्यूशन क्या होगा, फ्रॉम इक्वेशन फोर क्या सॉल्यूशन आ जाएगा, Q4 is equal to QP asterisk, that means Q3B A asterisk. तो Q4 का सॉल्यूशन आपका Q3 की टर्म में आ गया, Q4 solution in the terms of Q3। अब मैं क्या कर सकता हूं कि ये जो सॉल्यूशन है इसको अगर मैं इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दूं, इसमें पुट कर दूं, इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दूं इस Q4 की वैल्यू को और इस Q3 की वैल्यू को यहां से पुट कर दूं, तो मुझे Q2 की वैल्यू मिल जाएगी इन टर्म्स ऑफ Q1। कैसे मिलेगी आइए देखते हैं। सपोज करो ये इक्वेशन नंबर होगी फाइव, तो मैं क्या करता हूं, put the value of Q3 from equation three and Q4 from equation five in equation number two. तो अगर हम इन थ्री और फाइव की वैल्यू इक्वेशन नंबर टू में रखते हैं तो देखिए आइए क्या आता है। ये आएगा से Q two is equal to Q three की वैल्यू क्या है देखिए इक्वेशन नंबर थ्री से Q one A plus Q two B, तो you can write it as Q one A plus Q two B और इसके साथ क्या एसोसिएट हो जाएगा A, Q one A plus Q two B into A plus Q four की वैल्यू क्या है इक्वेशन नंबर फाइव से Q three B A asterisk, क्या है Q three B A asterisk, Q three B A asterisk और बी उसका अपना पहला है ही इंटू बी। ये चीज क्लियर हो गई। अब हम क्या कर सकते हैं आगे, अब ये जो क्यू थ्री आया है यहाँ पे भी क्यू थ्री की वैल्यू को पुट कर सकते हैं और यहाँ पे क्यू थ्री की वैल्यू वही रखेंगे इक्वेशन नंबर थ्री से। तो इक्वेशन नंबर थ्री से क्यू थ्री की वैल्यू अगर यहाँ पे पुट करते हैं तो इसको आप आगे एक्सपेंड कर सकते हो क्यू टू ए, आपने इसमें राइट एसोसिएटिव लॉ लगा दिया, Q one A plus Q two B A plus Q three की वैल्यू को फिर से पुट कर दिया Q one A plus Q two B B A asterisk B. Clear है। आइए फिर से इसमें राइट एसोसिएटिव लॉ यहाँ पे भी आप लगा सकते हैं। तो जब आप यहाँ पे लगाते हैं तो क्या आ जाएगा Q one A plus Q two B A plus Q one A B A asterisk B plus Q two B B A asterisk B. देखो इस चीज का ध्यान रखना, कोई भी ए लेफ्ट का राइट ना हो जाए, राइट का लेफ्ट ना हो जाए और मिस भी ना हो जाए। अगर मिस भी हो गया तो भी आपका आंसर गलत हो जाएगा और वो आपको जीरो मार्क्स भी अवार्ड कर सकता है। अगर स्टेप मार्किंग होती है तो वो आपको इक्वेशन में मार्क्स दे सकता है। अगर स्टेप मार्किंग नहीं है, डिपेंड करता है एग्जामिनेशन एग्जामिनर पे, अगर वो नहीं कर रहा है तो आपको जीरो मार्क्स भी अवार्ड कर सकता है। अब देखिए जो जैसे कॉमन वाली फैसिलिटी होती थी, देखिए जहां जहां क्यू वन है क्यू वन को एक साथ कर लेते हैं और क्यू टू वाले टर्म्स को हम एक साथ कर लेते हैं। तो Q इज इक्वल टू क्या होता है, Q प्लस आर पी होता है। तो पहले हम Q1 वाले टर्म ले लेते हैं, Q1 वाले टर्म्स लेते हैं तो A plus A B A asterisk B plus Q2 वाले टर्म्स क्या है, Q2 वाले टर्म्स हैं B A plus B B A asterisk B और ये यहाँ पे क्या है Q2। तो मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, से मैंने ये मान लिया ये R है, ये पूरा हमारा Q है, ये R है और इसको पूरे को क्या मान लिया P, क्योंकि एप्सिलॉन नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन होगा Q2 is equal to Q P asterisk, that is Q one A plus A B A asterisk B, Q और P एस्ट्रिक, P एस्ट्रिक क्या है B A plus B B A asterisk B का होल एस्ट्रिक।
ये क्लियर है? ये पूरा Q हो गया और ये P एस्ट्रिक हो गया, यहाँ तक क्लियर है? तो हमारे पास Q2 का सॉल्यूशन आ गया इन टर्म्स ऑफ Q1। ये we are looking for that. क्यों? क्योंकि अब हम इस Q2 की वैल्यू को इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे, पूरी इक्वेशन Q1 में आ जाएगी और उस Q1 को आर्डन्स की फॉर्म में कन्वर्ट करके हम Q1 का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर देंगे। यही तो हमारा ऑब्जेक्टिव था। Okay, so now put the value of Q2 in equation number one. Put this value of Q2 in equation one. तो जब इक्वेशन वन में इसको पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, Q1 is equal to Q1A plus Q2 क्या है देखिए आगे, Q sorry Q1B है प्लस Q2A है, तो Q1B है प्लस क्या है Q2A, तो Q2 का पूरा सॉल्यूशन रख दो यहाँ पे, Q1 A plus A B A asterisk B, B A plus B B A asterisk B का एस्ट्रिक, ये क्या हो गया हमारा Q2, और Q2 क्या था A, तो A तो यहाँ पे आएगा ही आएगा, और प्लस एप्सिलॉन, प्लस क्या था यहाँ पे एप्सिलॉन। अब हम क्या कर सकते हैं, इसमें Q1 कॉमन ले सकते हैं राइट हैंड साइड में, तो अगर हम Q1 कॉमन लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा, Q after taking Q1 as Q common, B plus A plus A B A asterisk B, B A plus B B A asterisk B का whole asterisk A plus epsilon. हम ये जानते ही हैं as per the identity R plus epsilon is equal to epsilon plus R, तो we can change according to the identity, क्योंकि हमें इसको किस फॉर्म में लेके आना, R is equal to Q plus R P. हम एप्सिलॉन को Q मान सकते हैं लेकिन P एप्सिलॉन नहीं हो सकता, so we can write it as Q1 is equal to epsilon plus Q1 B plus A plus A B asterisk B and B A plus B B A asterisk B का एस्ट्रिक इंटू ए। इस चीज का ध्यान रखना, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, कोई भी सिंबल आपसे छूटना नहीं चाहिए, चाहे तो आप उसको एक बार फिर से गो थ्रू हो जाना। ये आ गया आपके पास। Now it is equal to R, this is Q, this is R and this complete is P. तो the solution for this equation according to Arden's theorem, देखिए जितने भी हम सॉल्यूशन लिख रहे हैं according to the Arden's theorem लिख रहे हैं। तो अप्लाइंग Arden's theorem, हमने यहाँ भी Arden's theorem अप्लाई करी थी, यहाँ पे भी Arden's theorem अप्लाई करी थी, और इसके ऊपर भी हमने Arden's theorem कहीं पे अप्लाई की होगी, नहीं की थी, ये अप्लाई की थी आर्डन्स, यहाँ पे भी अप्लाई आर्डन्स।
तो जब Arden's theorem को हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, Q1 is equal to epsilon B plus A plus A B A asterisk B and B A plus B B A asterisk B का एस्ट्रिक ए और इसका भी whole asterisk. And we know one more identity, epsilon r asterisk is equal to r asterisk. So we can write this solution as Q1 is equal to B plus A plus A B A asterisk B and B A plus B B A asterisk B का asterisk A और इसका भी whole asterisk. So this is your final regular expression. Clear? इस तरह से आप सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे कि क्यों फाइनल Regular Expression है, क्योंकि Q1 क्या है, फाइनल स्टेट। और जब हम एल्जेब्रिक मेथड लगाते हैं to find out the regular expression for the given Finite Automata, हम सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं ओनली फॉर फाइनल स्टेट। अगर हमारे ट्रांजिशन डायग्राम में एक से ज्यादा फाइनल स्टेट है तो उन दोनों के लिए अलग-अलग सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे या तीनों के लिए अलग-अलग सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे और फिर उन सबका यूनियन कर देंगे। अगर वो फर्दर मिनिमाइज होता होगा तो आइडेंटिटीज जो 12 आइडेंटिटीज मैंने आपको बताई हैं उनको अप्लाई करके उसको हम मिनिमाइज कर देंगे, जैसा हमने एक प्रॉब्लम Learning Module में भी करी थी जिसका सॉल्यूशन आया था zero asterisk one asterisk, any number of zeros followed by any number of ones. I hope कि इस टाइप की अगर कोई प्रॉब्लम एग्जाम में आएगी तो उसको आप सक्सेसफुली अटेम्प्ट करेंगे। तो आइए देखते हैं सेकंड प्रॉब्लम जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछी गई है। बच्चे जो इसमें मिस्टेक करते हैं वो मैं एक बार फिर से यहाँ पे बता देता हूँ, वो यही है कि वो कोई ना कोई सिंबल मिस कर देते हैं। आपको बिल्कुल डिलीजेंटली और अच्छे से ध्यान लगा के इसके किसी सिंबल को मिस नहीं करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम। ये सेकंड प्रॉब्लम है, obtain the regular expression corresponding to the following finite automata with Q naught being start state as well as final state. देखिए उसने टेबल में मेंशन नहीं करा है, उसने उसको एक्सप्लिसिटली मेंशन कर दिया कि Q naught ही इनिशियल है और Q naught ही क्या है, फाइनल है। इसी को उसने फाइनल भी बता दिया। क्लियर है? तो बच्चे कई बार क्या होते हैं कि यार टेबल में तो उसने मेंशन नहीं कर रखा, तो आपको जो थ्योरी में ऊपर लिखा हुआ क्वेश्चन है उसको भी ध्यान से रीड आउट करना है और समझना है। तो देखिए अगर ये इस तरीके से टेबल गिवन है और आपको Regular Expression से Finite Automata करना है और आपको हैबिट है कि आप डायग्राम से ही इक्वेशन लिखते हो, तो पहले आप इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, डायग्राम में कन्वर्ट करेंगे। डायग्राम में ट्रांजिशन डायग्राम या स्टेट डायग्राम। तो इसके करस्पॉन्डिंग जो स्टेट डायग्राम आप बनाएँगे, आइए बनाइए यहाँ पे स्टेट डायग्राम। तो इसमें इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट आपके पास क्या है, क्यू नॉट है।
हमें नहीं पता किस डायरेक्शन में होंगे, हमने चार स्टेट ऐसे ही बना दिए डायरेक्ट, तो Q naught, Q one, Q two and Q three. Transition mark कर दो टेबल से। क्यू नॉट पे ए अप्लाई करते हैं तो ट्रांजिशन किस पे हो रहा है, क्यू थ्री पे। मुझे लगता है कि इसको अगर फोर स्टेट वाला है तो चलो क्यू नॉट पे ए आता है तो आपने उसका ट्रांजिशन कर दिया क्यू थ्री पे। क्यू नॉट पे बी आता है तो आपने लगा दिया सेल्फ लूप। क्यू टू पे, अच्छा स्टेट का नाम है Q naught, Q two, Q three. देखो इस चीज़ का भी ध्यान रखना, हमारी हैबिट बन चुकी है कि एक ही सीक्वेंस में वही सीक्वेंस मिस भी कर सकता है। तो क्यू वन की जगह यहाँ पे स्टेट का नाम क्या है क्यू टू, क्यू टू की जगह क्या है क्यू थ्री, और क्यू थ्री की जगह क्या है क्यू फोर। अब क्यू टू पे अगर हम ए अप्लाई करते हैं, क्यू टू पे अगर हमने ए अप्लाई किया तो उसका ट्रांजिशन किस स्टेट पे हो रहा है क्यू नॉट पे, और क्यू टू पे अगर हमने बी अप्लाई किया तो उसका ट्रांजिशन किस स्टेट पे हो रहा है क्यू थ्री पे। आइए अब देखते हैं क्यू थ्री पे। क्यू थ्री पे जब ए अप्लाई करते हैं तो उसका ट्रांजिशन होता है क्यू टू पे, और जब क्यू थ्री पे बी अप्लाई करते हैं तो उसका ट्रांजिशन होता है क्यू फोर पे। आते हैं फिर क्यू फोर स्टेट पे। क्यू फोर पे हम ए अप्लाई करते हैं तो सेल्फ लूप, और क्यू फोर पे हम बी अप्लाई करते हैं तो क्यू टू। इस तरह से ये आपने इसका ट्रांजिशन डायग्राम बना लिया। क्लियर है? आइए अब इस ट्रांजिशन डायग्राम की हेल्प से हम क्या करेंगे, इक्वेशंस लिखेंगे और उन इक्वेशंस को Arden's theorem की हेल्प से सिंप्लीफाई करेंगे। अब यहाँ पे भी क्यू नॉट क्या है, फाइनल स्टेट है, तो हम सॉल्यूशन किसके लिए फाइंड आउट करेंगे, क्यू नॉट के लिए। तो basically Q naught is a final state और जो इसका सॉल्यूशन होगा वही हमारा Regular Expression होगा। क्लियर? आइए अब इनके लिए इक्वेशन लिखते हैं। Q naught is equal to Q naught पे ए, सॉरी, क्यू नॉट पे बी अप्लाई करते हैं तो Q naught plus Q two पे ए अप्लाई करते हैं तो क्यू नॉट, और क्योंकि ये इनिशियल स्टेट है तो एप्सिलॉन तो इसमें आएगा ही आएगा एज पर द रूल। ये आपकी इक्वेशन नंबर हो गई वन। आइए अब लिखते हैं क्यू टू के लिए equation. Q two is equal to Q two पे ट्रांजिशन, इनकमिंग ट्रांजिशन कौन कौन से हैं, क्यू थ्री से ए अप्लाई करने के बाद क्यू टू पे आ रहे हैं Q three A plus Q four से बी अप्लाई करके आ रहे हैं। ये क्या होगा इक्वेशन नंबर टू। आइए अब इक्वेशन नंबर थ्री की बात करते हैं। Q three is equal to Q three के इनकमिंग ट्रांजिशन देखो, Q two B plus क्या Q3 पे और कोई इनकमिंग है? यस, Q2B और Q2B के अलावा कोई और ट्रांजिशन है? Q3 पे देखो कोई और ट्रांजिशन आ रहा है। Q2 पे B अप्लाई करके Q3 पे जा रहे हैं और Q नॉट पे A अप्लाई करके Q3 पे जा रहे हैं। तो देखिए Q नॉट पे A अप्लाई करके हम Q4 पे चले गए, वो क्योंकि हमने स्टेट रिनेम नहीं किए थे। हम यहाँ पे आप देखेंगे Q नॉट पे A अप्लाई करने के बाद आप Q3 पे जा रहे हैं, क्योंकि वो बाद में चेंज हो गया था ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, Q नॉट A। ये इक्वेशन नंबर क्या हो गई, 3। अब आइए Q4, Q4 equation, Q4 पे A अप्लाई करने के बाद सेल्फ लूप है, Q3B plus Q4A, equation number क्या हो गई, 4। यहाँ तक क्लियर है। ये 4 डिफरेंट इक्वेशंस हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है और हमें सॉल्यूशन किसके लिए फाइंड आउट करना है, Q नॉट के लिए। तो जब हमें इक्वेशन Q नॉट के लिए फाइंड आउट करना है तो हमें बेसिकली यहाँ पे किसको रिप्लेस करना है, Q2 को। तो हमें यहाँ पे Q2 का सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है, यहाँ पे हमारा मेन मोटिव यही है। तो देखिए ये क्वेश्चन कुछ ऑलमोस्ट वैसे ही बन गया जो हमने फर्स्ट वाली प्रॉब्लम करी थी, लेकिन इसका रिप्रेजेंटेशन एग्जाम में कुछ अलग तरीके से दिया गया है। तो आपने देखा यहाँ पे ये इक्वेशन आ गई, हमें Q2 चाहिए और Q2 को फाइंड आउट करने के लिए हमारे पास क्या है, Q3 और Q4 है। क्या है, Q3 और Q4 है। तो Q3 और Q4 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास ये Q4 है, इस Q4 का सॉल्यूशन हम Q3 की फॉर्म में ला सकते हैं। तो फ्रॉम दिस इक्वेशन क्या हो जाएगा, Q4 is equal to Q3B A asterisk. हमने यहाँ पे क्या लगा दी, Arden's theorem. ये क्या, ये क्या हो गया, कैपिटल Q हो गया और ये क्या हो गया, P। तो Q4 हमारे पास Q3 की टर्म में आ गया। अब इस Q4 की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर 2 में रिप्लेस कर, तो जैसे ही हम इसको इक्वेशन नंबर 2 में रखेंगे तो Q2 is equal to क्या हो जाएगा, Q3A plus Q3BA asterisk. और Q3 को यहाँ पे हम क्या ले लें, कॉमन। तो अगर हम यहाँ Q3 को कॉमन ले लेते हैं तो ये क्या आ जाएगा, A plus B A asterisk. ये किसकी वैल्यू आ गई, Q2 की। अब आप यहाँ पे क्या देखते हो, आपके पास एक तो Q4 है और एक है आपके पास Q2। अब Q2 को आप जो इक्वेशन नंबर 2 है ऊपर, आपने इक्वेशन नंबर 2 का सॉल्यूशन Q3 की टर्म्स में फाइंड आउट कर लिया। अब जो Q3 है, Q3 का सॉल्यूशन आपके पास है Q2 और Q नॉट की फॉर्म में। तो यहाँ पे हम Q3 की वैल्यू रख देते हैं from equation number 3। Put the value of Q3 from equation 3। अगर हम इक्वेशन 3 से इसकी वैल्यू को यहाँ पे पुट करते हैं तो क्या वैल्यू हो जाएगी? Q two is equal to Q three क्या है? Q two B plus Q naught A and A plus B A asterisk. ये आ गया यहाँ पे। अब इस एक्सप्रेशन के अंदर क्या कर सकते हैं हम? राइट एसोसिएटिविटी रूल लगा के इसके अंदर कॉन्केटिनेट करा सकते हैं। जब इसको कॉन्केटिनेट कराएँगे तो आपको एक सॉल्यूशन मिलेगा Q two is equal to Q two B और इसके साथ क्या होगा? A plus B A asterisk plus Q naught A और इसके साथ क्या होगा? A plus B A asterisk. अब देखिए ये जो सॉल्यूशन है इसको हम Q is equal to Q plus R P की फॉर्म में कर सकते हैं, तो Q2 का सॉल्यूशन Q नॉट की फॉर्म में आ जाएगा। तो व्हाट वी कैन डू, हम इन दोनों की पोजीशन चेंज कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा? Q2 is equal to Q naught A, A plus B A asterisk and plus Q2 B A plus B A asterisk. ये क्लियर है? तो अब ये मेरे पास R है, ये भी R है, ये पूरा Q हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा? P। So I can write it as applying Arden's theorem. तो जब हम यहाँ पे Arden's theorem अप्लाई करेंगे तो क्या सॉल्यूशन आएगा? Q2 is equal to Q naught A A plus B A asterisk, ये पूरा Q हो गया, और P asterisk, P is B A plus B A asterisk का होल एस्ट्रिक। Q P asterisk हो गया। ओके, अब Q P asterisk हो गया। अब हमारे पास Q2 आ गया in terms of Q naught. अब इसकी वैल्यू को पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर वन में। Put this value of Q2 in equation one. Equation one में जब पुट करेंगे तो इक्वेशन नंबर आपके पास क्या, Q naught is equal to Q naught B plus Q two A. तो Q2 की जगह क्या आ जाएगा? Q naught A A plus B A asterisk B A plus B A asterisk का होल एस्ट्रिक और उसके आगे क्या है? A। क्लियर है? अब आप देखिए आपके पास पूरी इक्वेशन Q नॉट में और प्लस एप्सिलॉन, तो इसमें आप Q नॉट कॉमन ले सकते हैं और एप्सिलॉन को आप लेफ्ट कर दो, epsilon plus R is equal to R plus epsilon. तो ये क्या हो जाएगा? Q naught is equal to epsilon plus Q naught आपने कॉमन ले लिया, B plus A, A plus B A asterisk B A plus B A asterisk का एस्ट्रिक A। अब ये इक्वेशन, ये आर है, ये भी आर है, यहाँ पे आप क्या लगा देंगे? Arden's theorem, apply Arden's theorem.
इसका सॉल्यूशन क्या आ जाएगा? So Q naught is equal to epsilon और ये पूरा P asterisk epsilon P plus A A plus B A asterisk B A plus B A asterisk का एस्ट्रिक ए और इसका होल एस्ट्रिक। और हम जानते ही हैं अकॉर्डिंग टू द आइडेंटिटी इसकी वैल्यू क्या होती है, आर एस्ट्रिक। तो the final solution for this finite automata is Q naught is equal to B plus A, A plus B A asterisk B A plus B A asterisk का एस्ट्रिक ए और इसका भी होल एस्ट्रिक। तो this is the final regular expression. Clear? तो इस तरह से कोई भी अगर Finite Automata गिवन है, अगर वो ट्रांजिशन टेबल है तो ट्रांजिशन डायग्राम बनाएंगे, ट्रांजिशन डायग्राम में इक्वेशन लिखेंगे, इनिशियल इक्वेशन में एप्सिलॉन ऐड करेंगे और आप कैसे भी इक्वेशन को रिप्लेस करके उसको आर्डन्स की फॉर्म में लेके आएंगे R is equal to Q plus R P की, और उससे उसका सॉल्यूशन लिखते चले जाएंगे तब तक जब तक आपको फाइनल स्टेट के करस्पॉन्डिंग सॉल्यूशन नहीं मिल जाता। और फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर आपके ट्रांजिशन डायग्राम में एक से ज्यादा फाइनल स्टेट है तो दोनों के लिए अलग अलग सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे और फाइनली उनको यूनियन कर देंगे। तो दैट्स ऑल। इस तरह से अगर आप देखेंगे तो जो हमने लर्निंग आउटकम की बात करी थी, explain the procedure to eliminate epsilon move from finite automata, ये मैं आपको स्टार्टिंग में बता ही चुका हूँ। चार स्टेप हम फॉलो करते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम उसके we to state के ट्रांजिशन फाइंड आउट करते हैं, फिर सेकंड स्टेप में उनको we one से डुप्लीकेट करते हैं, थर्ड में अगर if, if V one is initial state तो we to को इनिशियल बना देते हैं, और फोर्थ में if V two is final state तो हम we one को भी फाइनल बना देते हैं। तो Algebraic Law आपको पूरा मैंने बता ही दिया। इक्वेशंस लिखते हैं, इनिशियल डाल ऐड करते हैं, अगर एक से ज़्यादा किसी स्टेट, एक ट्रांजिशन डायग्राम में एक से ज़्यादा फाइनल स्टेट है तो हर एक के लिए सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं, फिर फाइनली उनका हम ऐड कर देते हैं। कन्वर्जन के लिए हमने ये दो प्रॉब्लम्स यहाँ पे देखी हैं। I hope कि इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम आपके एग्जामिनेशन में आएगी तो आप उसे सक्सेसफुली अटेम्प्ट करेंगे।